Hello friends, welcome to our channel youth pharmacy. दोस्तों, आज की वीडियो में अपन बात करेंगे obenyl tablet के बारे में। वीडियो में हम जानेंगे कि obenyl tablet क्या होती है, इस टेबलेट के यूजेस क्या हैं, क्या इस टेबलेट की प्राइस होती है, इस टेबलेट के अंदर क्या क्या कंपोजिशन रहता है, इसकी dose कैसे क्या दी जाती है और इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन यानी कि इस टेबलेट को यूज़ करते समय किन किन बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए। तो सब कुछ अपन इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे चैनल पर इसी तरह के वीडियोज़ आपको रेगुलर मिलते रहेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं कि obenyl tablet क्या है, इसके यूजेस क्या है। So Obenyl tablet is an Ayurvedic medicine, यानी कि ये एक आयुर्वेदिक दवा होती है। It is use for fat loss. ये शरीर के जो मोटापा होता है, शरीर की जो चर्बी होती है, उसको कम करने के लिए यूज़ की जाती है। And useful for them who want to lose extra fat, यानी कि जो अपना वज़न कम करना चाहते हैं, जो शरीर से चर्बी घटाना चाहते हैं, उनके लिए इस टेबलेट का यूज़ किया जाता है। <clears throat> जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इस टेबलेट का यूज़ करने के बाद जो बॉडी का एक्स्ट्रा फैट होता है वो शरीर से कम हो जाता है। सो इस तरह से इस टेबलेट का यूज़ किया जाता है। आगे अपन जानेंगे कि obenyl tablet कैसी क्या पैकिंग होती है, इसकी प्राइस क्या होती है और इसको मैन्युफैक्चर कौन करता है। So it is in a box packaging, contain three strips of thirty tablet. ये यानी कि एक स्ट्रिप की पैकिंग होती है, बॉक्स में आती है, तीन स्ट्रिप की पैकिंग होती है, तीन एक बॉक्स के अंदर तीन स्ट्रिप आपको मिलती है, जिनकी प्राइस होती है तीन सौ रुपये, यानी कि थर्टी रुपये थर्टी टैबलेट आपको थ्री हंड्रेड में मिल जाती है। और इसके चरक फार्मास्यूटिकल जो होती है उसके द्वारा इसे मैन्युफैक्चर किया जाता है। ये आपको हर मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाती है। अगर मेडिकल स्टोर पर ना मिले तो आप इसको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। आगे बात करेंगे इसके कंपोजिशन की। कंपोजिशन की बात करें तो इसके अंदर फ्लैक्स सीड यानी कि अलसी के बीज, गुगलू, कोकम एंड कुटकी, और इसके अलावा भी बहुत सारी जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां हैं, जो हर्ब्स है, वो इसके अंदर प्रेजेंट रहती है। नेक्स्ट अपन जानेंगे कि इसकी dose क्या रहती है, यानी कि इसको कब कैसे लिया जाता है और इसका dose पीरियड कितने टाइम तक होता है। सो, इस टेबलेट को खाना खाने से पहले सुबह और शाम खाना खाने से पहले लिया जाता है। और अगर किसी के खाना खाने के बाद यानी कि खाना खाने से पहले लेने के बाद में अगर गैस की प्रॉब्लम रहती है तो वो खाना खाने के एक घंटे बाद भी इसको ले सकता है। इस टेबलेट को पानी के साथ लिया जाता है।
वहीं बात करें इसके डोज पीरियड की, तो तीन महीने से लेकर छः महीने तक इसका डोज पीरियड रहता है। और जैसे आप इस टैबलेट को लेना स्टार्ट करेंगे तो 20 से 25 दिन के अंदर आपको रिज़ल्ट मिलना स्टार्ट हो जाएँगे, यानी कि वज़न कम होना आपका स्टार्ट हो जाएगा, आपको दिखने लग जाएगा। आगे बात करेंगे इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन, यानी कि इसके टैबलेट को किन किन को नहीं देना चाहिए या किन बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए। सो, अगर कोई चौदह साल से कम उम्र का बच्चा है तो उसे ये टेबलेट नहीं दी जाती, या फिर किसी को कोई बीमारी है, उसकी रेगुलर मेडिसिन चल रही है किसी बीमारी की, उनको भी ये टेबलेट नहीं दी जाती। साथ ही साथ लैक्टेशन यानी कि जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स होती है वो भी इस टेबलेट का यूज़ नहीं करती है। सो इस टेबलेट को यूज़ करते समय इन बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए। आगे बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट्स की। तो वैसे तो इस टेबलेट के कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, पर फिर भी अगर किसी को इस टेबलेट का यूज़ करने के बाद कोई दिक्कत हो, कोई परेशानी हो, तो इसका यूज़ तुरंत बंद कर देना चाहिए और बिना डॉक्टर की सलाह के किसी भी दवा का यूज़ नहीं करना चाहिए। और अगर आपको ज़्यादा दिक्कत हो तो तुरंत अपने डॉक्टर से मिले और उनसे अपनी परेशानी ज़रूर बताएं। सो फ्रेंड्स, ये थी obenyl tablet से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। कैसी लगी वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। धन्यवाद।